दोस्तों, आज हम शेयर करने वाले हैं बैगन की बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। और इस तरह से साबुत बैगन तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, bharba baigan भी बनाए होंगे, लेकिन आप इस तरह से एक बार मेरे तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। इसमें मैंने ना तो लहसुन का उपयोग किया है और ना ही प्याज डाला है, तो बिना लहसुन प्याज के मैंने ये बनाया है। और जिसे भी खिलाएंगे ना, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। जितनी ग्रेवी इसकी बहुत ही रिच बनी है, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। और इसे खाकर कोई भी पहचान नहीं पाएंगे कि ये आपने बिना लहसुन प्याज के बनाया है। बहुत ही इजी तरीका है, तो आप इसे एक बार ज़रूर से बनाइएगा और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी आपकी तारीफ़ ही करेंगे। तो मेरा नाम है पाको और Pako Ki rasoi में आपका स्वागत करती हूँ। तो मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह की मज़ेदार सी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा और bell icon press करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने ना छोटे वाले बैगन लिए हैं और इसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। तो कुछ छोटे भी हैं, कुछ मीडियम साइज़ के भी हैं। तो आप इस तरह का छोटे चाहे मीडियम साइज़ का ले लीजिए, ज़्यादा बड़ा भी मत लीजिए। और इसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। उसके बाद इस तरह से कट लगा लेंगे। तो दो कट मैंने लगाए हैं, यानी कि चार फाक हो गए हैं। और इस तरह से डंडी जुड़े हुए होने चाहिए। और इस तरह से आप चेक कर लीजिए कि बैगन कहीं ख़राब तो नहीं है, तो अच्छे से चेक कर लीजिए। और उसके बाद हम इसी तरह से सारे बैगन को काट कर तैयार कर लेंगे। तो चलिए, हमने सारे बैगन इस तरह से कट लगा लिए हैं और ये देखिए बनकर तैयार हो चुकी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे अभी हम साइड रखेंगे। उसके बाद हमने पैन में एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर लिया है। तेल की क्वांटिटी आप कम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और जैसे ही ना तेल गर्म हो जाए तो हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरा को थोड़ा हम चटकने देंगे। तो आँच को मीडियम रखिएगा। उसके बाद जब अच्छे से चटक जाए ना तो हम आँच को कम कर देंगे। तो आँच को अच्छे से कम कर लीजिए, क्योंकि हम, हमें इसमें सूखे मसाले डालने हैं, तो सूखे मसाले कहीं जल ना जाए, इसीलिए आँच को कम करना है। उसके बाद एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, जो कि आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर हमने लिया है और इसे फटाफट से चला लेंगे अच्छे से। उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट, यानी कि एक मीडियम साइज़ के हमने टमाटर लिए थे और उसका मैंने पेस्ट बना लिया है इस तरह से। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पेस्ट, बिल्कुल बारीक सा कर लीजिएगा। और इसे भी हम इसमें चला लेंगे और इसे हम एक दो मिनट के लिए इसी तरह से भून लेंगे ताकि टमाटर और मसाले अच्छे से भुन जाएं। तो देखिए इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर में आप चलाते रहिएगा।
और जैसे ये भून जाएगा ना, देखिए अच्छे से भून चुका है, तो जैसे ये भून जाए तो हम इसमें डालेंगे बेसन। तो बेसन हम एक चम्मच ले रहे हैं। बेसन अच्छे से छना हुआ होना चाहिए, तो बेसन को छान लीजिए। उसके बाद हम एक चम्मच डाल देंगे और इसे फटाफट से मिक्स कर लीजिए। और इसे हम एकदम कम आंच पर इसे भुनेंगे थोड़ी देर के लिए। आंच को कम ही रखिएगा क्योंकि बेसन डालने से ना थोड़ा-थोड़ा चिपकने लगते हैं, तो तले में लग सकते हैं। तो बस फटाफट से इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लीजिए, बेसन का कच्चापन चला जाए। उसके बाद हम इसमें दही डालेंगे। तो दही हमने बिना फेंटा हुआ लिया है, आप चाहे तो फेंट भी सकते हैं। मतलब इस तरह से डालेंगे तो टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो हम इस रेसिपी में इसी तरह से डालेंगे बिना फेंट के। और इसे अच्छे से चला लीजिए। आँच अभी भी कम है, जैसे मैंने बेसन चलाते समय रखा था आँच वैसे ही कम है। और इसे हम भून लेंगे। और जैसे ये भून जाए ऊपर से अच्छे से तेल सेपरेट होने लगेगा। तो देखिए अच्छे से ये तेल सेपरेट होने लगा है और देखकर भी पता चल रहा है कि अच्छे से भून चुका है। उसके बाद हम इसमें बैगन डालेंगे। तो बैगन को हमने भूना नहीं था, छोटे वाले बैगन है। आप इससे बड़े वाले बैगन लेते हैं ना तो उसे पहले सौटे थोड़ा सा कर लीजिएगा तेल में। उसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच डेसिकेटेड नारियल। तो नारियल का चूरा भी बोल सकते हैं। तो एक चम्मच हमने लिया है और स्वाद अनुसार नमक भी ले लेंगे और इन सभी को अच्छे से भून लेंगे। तो ये एकदम से छोटे वाले बैगन है तो हमें इसे भूनने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें अच्छे से इसका मसाला जो है अच्छे से ग्रेवी लग जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो जो दही वाली कटोरी थी ना उसी से हम पानी ले लेंगे ताकि दही भी वेस्ट ना हो और ग्रेवी में चली जाए। तो हम डेढ़ कटोरी पानी ले लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से चलाकर मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ी पतली ही अभी रखिएगा क्योंकि इसे पकाना है, बैगन अच्छे से ग्रेवी में पकनी चाहिए। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे और ढक कर हम चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच पर पकाएंगे। तो चलिए ये देखिए चार से पाँच मिनट अच्छे से हो चुके हैं। मैंने एक बार बीच में चेक भी कर लिया था, तो आप एक आध बार चेक कर सकते हैं बीच में। और ये देखिए ग्रेवी अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है, बैगन भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, पूरी तरह से पक चुकी है। तो आप चाहे तो इसी वक्त हरा धनिया भी डाल सकते हैं। अब हम गैस के फ्लेम को ना बंद कर देंगे और इसे हम सर्व कर लेंगे।
तो इसी तरह से आप इस रेसिपी को बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। तो चलिए इसी तरह की रेसिपी के लिए चैनल को subscribe कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए तो like share करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.